Hii friends, welcome back to my channel. तो मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ गई हूँ एक नया रेसिपी जो है कि nariyal ke ladoo की रेसिपी। तो इस दिवाली पे आप लोग बनाइए nariyal ka ladoo और घर में बना के एंजॉय करिए। nariyal ka ladoo सबको बहुत पसंद होता है। तो मेरा ये रेसिपी आप पूरा एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ठीक है।
अच्छा।
तो चलिए ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो nariyal ka ladoo बनाने के लिए हमें चाहिए फ्रेश nariyal. तो nariyal को ले लेंगे और उसको इस तरह से हम हल्का हल्का मार के और ऐसे करके इसमें हम एक कट लगा लेंगे, जिस तरह जिससे क्या होगा ना कि पानी इधर उधर छिटकेगा नहीं और आराम से हम इसका पानी निकाल के स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। देखिए कितना सुंदर से पानी निकल गया। और अगर आप इसको पटक के फोड़ेंगे ना तो सारा पानी बिखर जाता है ना। तो यहाँ मैं दो nariyal लेके आई थी, जिसमें से क्या हुआ ना कि एक nariyal तो सही से फट गया और जो दूसरा nariyal था ना उसका जो स्किन है वो देखिए इस तरह निकल गया, जिसके वजह से मैं इसको ग्रेट नहीं कर पाई, क्योंकि ग्रेट करने के लिए ना उसमें आ, स्किन होना बहुत ज़रूरी है, तभी तो उसके बुरादा को मैं घिस के निकाल पाऊँगी। पर ऐसा नहीं हुआ तो मैं मुझे फिर क्या करना पड़ा कि मैं इसको काटना पड़ा और मैं काट के ना इस, इसको ग्राइंड करूँगी, ठीक है। तो भी ये भी सही है क्योंकि इसमें टाइम मुझे बहुत कम लगा और बहुत जल्दी ये बन के तैयार हो गया। जब मैं उसको घिसती तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता और बिल्कुल आ, कुछ ख़राब नहीं हुआ और कुछ अलग भी नहीं लगा, जैसे लग रहा था कि बिल्कुल ग्रेट किया हुआ nariyal का बुरादा है। तो आप लोग देखिएगा तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। मैं ग्रेट कर दी हूँ, देखिए ये ऐसा हो गया है। इसमें पानी वानी नहीं डालना है, बस एकदम सिर्फ nariyal को डाल के आप ग्रेट कर लीजिएगा और बस ऐसा हो गया। देख रहे हैं, ये लग रहा है बिल्कुल कि ये ग्रेट नहीं हुआ है, ये बिल्कुल ही लग रहा है कि ग्रेट किया हुआ है nariyal का बुरादा, ये ग्राइंडर किया हुआ बिल्कुल लग ही नहीं रहा है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग लड्डू बनाने के प्रोसेस पे चलते हैं। तो यहाँ मेरा कढ़ाई जो है वो गर्म हो गया। अब कढ़ाई में गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें डालूँगी दो चम्मच जितना देसी घी। घी का ही यूज़ करिएगा क्योंकि घी का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। तेल का यूज़ बिल्कुल मत करिएगा nariyal ka ladoo में। जो भी घी हो, बाज़ार का भी चलेगा या और देसी अगर हो तो और अच्छा है, ठीक है। तो उसमें हम घी डाल के और ये जो भी nariyal का बुरादा है इसको हम लोग डाल देंगे और इसको हम चलाएंगे और तब तक हम इसको पकाएंगे जब तक ये ड्राई ना हो जाए। देखिए थोड़ा सा चिपचिपा था, पर इसको जब हम जब पाँच से सात मिनट तक इसको भूनेंगे चलाते हुए तो ये ना बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। देख रहे हैं, अभी और थोड़ा सा भुनेंगे तो देखेंगे ये ड्राई हो गया। अब हम ये देखिए ड्राई हो गया। और अब इस टाइम पे क्या करेंगे, इसमें ना हम एक कप दूध डालेंगे। और ये जो दो nariyal था ना, मैं दो nariyal का नहीं बनाई क्योंकि मुझे लगा कि ज़्यादा हो जाएगा और इतना मेरे घर में मीठा कोई खाता नहीं है, इस वजह से मैं एक ही नारियल का बनाई तो मैं एक नारियल का बनाई हूँ। तो यहाँ पे मैं एक बड़ा कप, एक कप दूध डाली हूँ। अब दूध डालने के बाद एक दो मिनट पकाऊँगी, इसके बाद मैं डाल दूँगी इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। तो मुझे, मैं चीनी भी यहाँ पे कम ही इस्तेमाल की हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, ज़्यादा या कम, जो भी आप लोग को अच्छा लगे, ठीक है। तो उस हिसाब से आप चीनी डाल दीजिएगा। और अब <clears throat> अगर आपको इलायची डालना हो तो इसी टाइम पे इलायची को कूट के डाल दीजिए, पर मुझे नहीं डालना है इसलिए मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ इलायची वगैरह, ठीक है। तो अब इसको क्या करना है ना, लो टू मीडियम फ्लेम पे मुझे पकाना है। तो इस तरह से मैं पकाऊंगी इसको चलाते हुए, और तब तक पकाऊंगी जब तक ये पूरा ड्राई ना हो जाए। इसका जो जो भी दूध है और इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा और आप देखेंगे कि इसमें से ऑयल रिलीज़ होने लगा। अभी तो देखिए इसमें दूध ही दिख रहा है आपको, पर और दो से तीन मिनट हम इसको अगर पकाएंगे उसके बाद हम देखेंगे कि एकदम से ड्राई हो गया, ठीक है। तो इस देखिए अभी ये इस कंसिस्टेंसी तक इसको पकाना है। अब देखिए एकदम हो गया सॉफ्ट। अब इसमें आपको कहीं दूध नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। तो हमको ऐसा ही रखना है। देखिए कितना इसमें जैसे लग रहा है ना ऑयल रिलीज़ हो रहा है नारियल का। तो बस इस ये टाइम पे हमको क्या करना है, इसको गैस को के फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा कर लेना है। बहुत बिल्कुल ठंडा नहीं करेंगे, थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे जिससे कि मेरे हाथ में गर्म ना लगे। और इस तरीके से हम इसका गोल गोल शेप बना लेंगे हाथों की मदद से, बिल्कुल हल्के हाथ से। इसी तरह मैं जो सारे लड्डू हैं ऐसे बना लूँगी, ठीक है। आपको जो शेप देना है आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से मैं सारे लड्डू को बना के तैयार कर लूँगी। और देखिए ये कितना बढ़िया हुआ था, ठीक है। और ये बहुत ही सॉफ्ट हुआ था खाने में, एकदम मुंह में जाते ही घुल जा रहा था। जो कि आप अगर फ्रेश नारियल से बनाएंगे तो ही इसका जो टेक्सचर है ऐसा आएगा।
तो ट्राई करिए अपने घर पे और इस दिवाली पे बनाइए नारियल के लड्डू और खिलाइए अपने फैमिली फ्रेंड्स सबको। और अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए करिए और वीडियो को एंड तक देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।